मणिपुर में पिछले तीन महीने से दंगे हो रहे हैं, सैकड़ों लोग की मौत हो चुकी है, लेकिन वहाँ बुलडोजर नहीं चल रहा है, वहाँ मीडिया नहीं है। हरियाणा में दंगा हुआ, बुलडोजर छोड़ दिया गया है क्योंकि इस बार आरोपी मुसलमान हैं। अवैध कहकर दुकानें गिराई जा रही है, होटल गिराए जा रहे हैं, बिजनेस, कारोबार, घर सबको चौपट किया जा रहा है क्योंकि आरोपी मुसलमान हैं। हो सकता है कि जिन दंगाइयों को पकड़ा गया हो उसमें दंगाई भी हो, लेकिन 200 से ज़्यादा युवकों की गिरफ्तारी हो गई है और चारों तरफ चुप्पी है। सवाल है कि छः लोग मरे हरियाणा में, उन पर भी कार्रवाई होनी चाहिए जो इस दंगे में शामिल हैं। बिल्कुल सही बात है, लेकिन सवाल ये है कि मणिपुर पर कार्रवाई क्यों नहीं हो रही है? सिर्फ इसलिए कि वहाँ आरोपी मुसलमान नहीं है। एक तरफ मैतई है, एक तरफ कुकी है। नतीजा ये हो गया है कि वहाँ सेना और मणिपुर पुलिस भी आमने सामने है, जिसका सोशल मीडिया पर वायरल है। लेकिन ये सब सवाल उठाएगा कौन? इस देश में एक बड़ी राजनीतिक चुप्पी है। चुप्पी है हिंदू के नाम पर पोलराइजेशन की। कांग्रेस, आप मध्य प्रदेश में देखिए, मध्य प्रदेश में कांग्रेस चुनाव जीतने के लिए क्या कर रही है। जब इस देश का युवा 25, 26, 30 साल पढ़ाई लिखाई करके बेरोजगार हो रहा है, तो एक 26 साल का साधारण स्कूल पास भी नहीं युवा चार्टर्ड प्लेन पर घूम रहा है क्योंकि वो धर्म के धंधे में है। और सवाल है कि क्या कांग्रेस की मती मारी गई है? क्या उनको नहीं लगता है कि अगर धर्म के नाम पर वोटिंग होगी तो वो उसको वोट नहीं मिलेगा? जाति जनगणना, रिजर्वेशन, लोगों की मदद, सस्ता गैस सिलेंडर के नाम पर कर्नाटक में कांग्रेस जीत के आई है। मैं अखिलेश यादव का एक इंटरव्यू देख रहा था रूबिका लियाकत के साथ। या तो ये बहुत भोले हैं या बहुत नासमझ हैं। रूबिका लियाकत बार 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 क्वेश्चन करती है कि बीजेपी ये कह रही है, मणिपुर पर ये कह रही है, विकास पर ये कह रही है। अखिलेश जवाब दीजिए। अखिलेश यादव ने एक बार भी नहीं पूछा कि आपको सही क्या, क्या बीजेपी जो कह रही है वो सही है या गलत है, आप बताइए। या आप बीजेपी की प्रवक्ता हैं जो बीजेपी के सवाल को आप मेरे तरफ ला रही हैं? तो क्या जो मेरे सवाल हैं वो बीजेपी से पूछ सकते हैं? तो सोचिए किस तरह से लगातार, चाहे छत्तीसगढ़ की सरकार हो, राजस्थान की सरकार हो या कर्नाटक की सरकार हो, उन्हीं मीडिया को मोटा रकम दे रहे हैं। मतलब समझ में नहीं आता कि किस तरह की राजनीति हो रही है। सोचिए, सोशल मीडिया पर लोग लिख रहे हैं मैं एक दो नाम भी बताऊंगा कि गुर्जर, जाट, यादव, सैनी, इन सबको हिंदू धर्म बचाना चाहिए, लड़ना चाहिए। कहाँ? हरियाणा में। यही तमाम लोग, बिल्कुल धर्म अगर किसी के साथ अन्याय हुआ है तो उसके साथ खड़ा होना चाहिए। यही लोग क्यों नहीं बोलते हैं जब मणिपुर में आदिवासियों को मारा जा रहा है? वहां कह रहे हैं कि ये विदेशी हैं, वहां कह रहे हैं ये ईसाई हैं। तो सोचिए, जो सत्ता में है, जिनके पास टीवी अखबार है, वो कत्ल करके भी अपने आप को निर्दोष बता रहे हैं। तो ये होता है टीवी अखबार का दम। रोज दिन भर बहस हो रही है ज्ञानवापी पर। ज्ञानवापी में मंदिर है, ज्ञानवापी को सौंप देना चाहिए। लेकिन वही लोग लगातार, जो स्वामी प्रसाद मौर्य ने सवाल उठाया उस पर बहस नहीं हो रही है। सोचिए, कल 7 अगस्त है, मंडल कमीशन। आप सोचिए किस तरह से दिल्ली यूनिवर्सिटी में सूरज मंडल ने एक ट्वीट लिखा है कि ओबीसी बच्चों को दाखिला नहीं दिया जा रहा है, आपके बच्चों की पढ़ाई लिखाई दवाई नौकरी सब खत्म है, क्योंकि टीवी अखबार इस पर बात नहीं करेगा। क्रीमी लेयर लगा के ओबीसी को पहले ही बाहर कर दिया गया, जो लोग लड़ने भिड़ने वाले हैं। और जिन बच्चों को ओबीसी के अब जो नॉन क्रीमी लेयर हैं, उनके बच्चों को एक से एक तरीके से अरंगा लगाया जा रहा है। कांग्रेस की ही सरकार थी जब ये नीट पीजी आया था। लगातार एग्जाम के पैटर्न बदले जा रहे हैं, मेथड्स बदले जा रहे हैं, ताकि जो गरीब, जो पहली बार स्कूल कॉलेज अस्पताल पहुंचने वाले हैं, वो यहाँ तक पहुंच ही ना पाए। डॉक्टर बनने के रास्ते बंद कर दिए गए, नीट पीजी का एग्जाम लाकर अंग्रेजी में कर दिया गया। आईएएस में, आईएएस के एग्जाम में सोचिए, आईएएस के एग्जाम में किस तरह से पूरा सिलेबस बदल दिया गया, जानबूझकर, जानबूझकर ये सब हो रहा है। उसके बाद भी कॉलेज यूनिवर्सिटी के रास्ते भी अब बंद किए जा रहे हैं। लेकिन आपके पास न तो फुर्सत है न समय है। और एक बड़ा जो मिडिल क्लास तबका पैदा हुआ था एससी एसटी ओबीसी का, सोचिए हम लोग मामूली सा यूट्यूब चैनल चलाते हैं तो इतनी गाली गलौज होती है। मैं अभी देख रहा था सूरज मंडल का एक पोस्ट, वो कह रहे थे जब बीपी मंडल साहब को मुख्यमंत्री बनाया गया बिहार का, तो एक एक सवर्ण समाज के लोग उनकी मीटिंग में उनके खिलाफ बोलते थे। गया में उन्होंने बुद्ध के बारे में कुछ बोला तो वहाँ लोग खड़े हो गए। तो वो समाज जो सजग है, जो टीवी में है, जो अखबार में है, जो मीडिया में है, जो जुडिशरी में है, कॉलेज में है, यूनिवर्सिटी में है, वो आपको आपके साथ खेल रहा है।
वो आपको अपने मुद्दे पर बात करने के लिए मजबूर कर रहा है। और सबसे बड़ी विडंबना देखिए, इस देश के जो सवर्ण पत्रकार हैं, जिनको आप लिबरल कहते हैं, वो भी उन्हीं के पाले में खेल रहे हैं। तो आप कुछ नहीं कर सकते, आपके हाथ में कुछ भी नहीं है, आपको सिर्फ मजबूर और मजदूर बनाने की कोशिश है। आप संवैधानिक अधिकार पर भी बात नहीं कर सकते हैं। एक एक करके खबर बताता हूं, हो सकता है आपके संडे का जायका खराब हो, लेकिन ये ज़रूरी है। रमाशंकर कठेरिया दलित समाज से आते हैं, बीजेपी के मंत्री रहे हैं, सांसद हैं, दो साल की सजा हो गई है। पार्टी कोई भी हो, दलित पिछड़ों से कोई रियायत नहीं, चाहे आदिवासियों को सजा, सजा हो, अनिल सहनी को सजा हो, लालू यादव आपके सामने हैं, राहुल गांधी को सोचिए सुप्रीम कोर्ट से सदस्यता बहाल हो गई। देखते हैं रमाशंकर कठेरिया बच पाते हैं कि नहीं, मुझे नहीं लगता। आजम खान, आजम खान के बेटे, ये सब चले गए। तो ये भी सोशल मीडिया पर खबर है। बंडारू लक्ष्मण एकमात्र बीजेपी के अध्यक्ष जो दलित समाज से थे, उनको भी सजा हो गई थी। तो पार्टी आप कोई भी चुन लीजिए, लेकिन अगर आप S C S T O B C हैं, जिनको वर्ण व्यवस्था में शूद्र और अछूत माना गया, उनको संपत्ति रखने का अधिकार नहीं है, उनको जीवन में आगे बढ़ने का अधिकार नहीं है। अगर आप आगे बढ़ेंगे, संपत्ति रखेंगे, तो आपके साथ यही होगा। हाँ, आप मजदूर रहिए, मजबूर रहिए, आप ठीक हैं। धर्म का धंधा बनाकर एक 26 साल का लड़का प्राइवेट जेट में घूम रहा है और एक 26 साल का पढ़ा लिखा लड़का रोजगार के लिए तरस रहा है। हम सबको इस पर सोचना पड़ेगा। स्वतंत्र सिंह राणा का यह ट्वीट सोचने पर मजबूर करता है। और सोचिए, यह है वो कठेरिया जिनके प्रधानमंत्री के साथ फोटो है। और 7 अगस्त मंडल कमीशन, 7 अगस्त उन्नीस सौ नब्बे को जिस दिन बीपी सिंह ने मंडल कमीशन लागू करने की घोषणा की, भाजपा आरएसएस ने विरोध स्वरूप राम मंदिर का मुद्दा सामने लाने के लिए राम रथ लेकर निकल पड़े। दिलचस्प ये है कि पिछड़े वर्ग के कल्याण के लिए लागू की गई मंडल कमीशन की रिपोर्ट का विरोध कुछ पिछड़े वर्ग के ही लोग कर रहे थे। वे जल्द ही राम के तिलिस्म में फंस गए, पढ़ाई लिखाई नौकरी बिजनेस सब छोड़कर राम मंदिर और भाजपा के समर्थन में जुट गए। फिर सत्ता आई और राम मंदिर ट्रस्ट बनाया गया। आज राम मंदिर ट्रस्ट में कौन लोग हैं सुनिए। अनिल कुमार मिश्र, बिमले बिमलेंद्र मिश्र, कमेश्वर चौपाल, महंत दास, जगत गुरु शंकराचार्य। सोचिए दस पंद्रह लोगों का ये ये पूरी टीम है जिसमें चौदह दस से चौदह पदेन सदस्य हैं। उनको बनाने के लिए एक शेड्यूल कास्ट के लोग को रखा गया है। वो भी आ, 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 सुन रहे हैं कि टोकनिज्म के तौर पे। तो आपको क्या मिलता है? किसी ने आज सच ही लिखा है, आप हिंदू हैं, जब चंदा लेना है, जब कमेटी बनानी होगी तो आप शूद्र हैं, अछूत हैं। और हम कौन, सोचिए ये बंसल साहब है, विनोद बंसल। मेवात की अधूरी धार्मिक यात्रा को हम इसी सावन माह में पूरा करेंगे। रोल्फ गांधी पूछता है, हम कौन बंसल साहब? हम मतलब कौन? आप अप, अपने परिवार के टीनू मोनू, टीनू मीनू को भी भेजेंगे ना यात्रा में, या सिर्फ पिछड़ा वर्ग वाले बेरोजगार का भविष्य के साथ खेलते रहेंगे? तो सोचिए इस तरह से लोग रिएक्ट तो करें। ये देखिए एक दुकान तोड़ा जा रहा है, इस देश में जहाँ जहाँ अगर अवैध खनन, अवैध पर कार्रवाई हो रही है बुलडोजर की, तो इस देश के सारी अवैध संपत्तियों को तोड़ दीजिए ना, तभी तो पता चलेगा। पाँच साल में बीस लाख से अधिक नए बेरोजगार भर्ती का इंतजार, ये स्थिति है। और ये वो शख्स है जिसने का बरेली में जोगी नवादा में कांवड़ियों पर लाठीचार्ज का नया मामला था, उसमें अपडेट है। इस शख्स का नाम है हर्ष पंडित, पुलिस ने इसको गिरफ्तार कर लिया है। इसने फायरिंग की थी और गहने भी चुराए थे। और सोचिए, पिछले चार साल में नहीं हुए प्राइमरी शिक्षकों की भर्ती, लखनऊ से ये खबर है। और आ, किस तरह से आप सोचिए कि आ, आ, राजेश साहू ने लिखा है आपको नौकरी नहीं दी जाएगी। और नो हिंसा के दौरान मुस्लिम महिलाओं से रेप की, हिंदू महिलाओं से रेप की खबरों का हरियाणा पुलिस ने खंडन किया है। उन चैनलों पर कार्रवाई होगी जो अफवाह फैला रहे हैं। और भाजपा आरएसएस के सरकार द्वारा दिल्ली विश्वविद्यालय दाखिले में ओबीसी आरक्षण निरस्त करने का जोरदार षड्यंत्र है। तो सोचिए, बहुत मुश्किल से छात्रों को वहाँ तक आने का मौका मिलता है, लेकिन उनको किस तरह से बर्बाद किया जा रहा है, आप कल्पना कर सकते हैं। नरेश बल्यान ने ट्वीट किया, अब लोग टमाटर के लिए लाइन में लगे हैं, लेकिन उसके बाद भी सरकार के साथ हैं। अदालतों का दुरुपयोग केवल राहुल गांधी केस में नहीं हुआ, आजम खान मामले में भी यही हुआ है, कपिल सिब्बल ने कहा। और ये देखिए, अखिलेश त्रिपाठी है, ये कह रहा है मेवात का गुर्जर समुदाय सनातन धर्म के रक्षा के लिए मजबूत दीवार बनकर खड़ा है। राजकुमार भाटी ने लिखा है, सनातन के नाम पर चंदा, धंधा, चून, मलीदा, खीर और दक्षिणा ये खुद लेंगे, किंतु जब लड़ने मरने की बात आएगी और जान माल का खतरा होगा तो गुर्जरों को आगे करेंगे। गुर्जरों समझ इस चाल को और इस षड्यंत्र में मत फंसो, बच्चों को पढ़ाओ लिखाओ, आईएएस आईपीएस बनाओ, दंगाई नहीं। सोचिए, गुर्जर समाज की बेटी को राजस्थान में रौंद दिया गया है। सिर्फ इतना कह सकता हूँ, कुछ तो करिए सरकार। Six kill in Dailong mortar and gun attack in Manipur. सोचिए, मणिपुर में बुलडोजर नहीं जा रहा है, मणिपुर में मीडिया नहीं जा रही, क्योंकि मणिपुर में मुसलमान नहीं है। राजस्थान के जालौर में फिर से एक मीना समुदाय के मजदूर की की जघन हत्या हुई है। हम तस्वीरें नहीं दिखा सकते हैं। और कुछ लोग गौरक्षक होने का दाव, झूठा दावा करते हैं, जबकि उनके पास न गाय है न ही वो गायों की रक्षा करते हैं। हरियाणा के डिप्टी सीएम दुष्यंत चौटाला। देर सबेर ही सही जाट गुर्जर समझ रहे हैं। सर विद्रोही सोचिए, सात अगस्त मंडल दिवस कल को लेकर लगातार तैयारी चल रही है। हम लोग भी आप पर खास कार्यक्रम भी दिखाएंगे। और एक सौ तीस रुपये किलो सस्ते टमाटर भी प्रधानमंत्री जी के प्रयासों से मिल रहे हैं। असली रेट तो दो सौ पचास रुपये किलो है, उनके समर्थक बता रहे हैं। जैसे पेट्रोल तो सौ रुपये मिल रहे हैं, पेट्रोल है एक सौ पच्चीस रुपये। ये बात मोदी जी ने भी कहा कि अगर मैं न होता तो सिलेंडर पर और पेट्रोल महंगा मिलता। खैर, और क्रांति कुमार ने लिखा है, आदरणीय अनूप वाल्मीकि जी, आप अलीगढ़ खैर विधानसभा से विधायक हैं और उत्तर प्रदेश में राज्य मंत्री। आप सवाल है, नीले कुर्ते के अलीगढ़ सांसद पंडित सतीश गौतम थाली में खा रहे हैं और आपको खिलाया जा रहा है थर्मोकॉल में। तो ये भी सोशल मीडिया पर एक खबर वायरल है। और तो ये ये तमाम हैं खबरें हैं जो आपको समझना चाहिए, आपको इस पर चिंतन करना चाहिए और सोचिए किस तरह से इस देश में हिंदू मुस्लिम में आपको फंसाया जा रहा है। टीवी जिनके पास है, अखबार जिनके पास है, वो जानबूझकर हिंदू मुस्लिम हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं ताकि आपके हक अधिकार की बात ही ना हो। और कांग्रेस तो हमेशा से उनके साथ रही, लेकिन मुझे ताज्जुब होता है जब इस देश के बहुजन समाज के नेता भी इस खेल को नहीं समझ रहे हैं और वो उसी टीवी पर बैठकर दिन रात अपने ही समाज के हक अधिकार के खिलाफ बात करने वाले लोगों के साथ डटे हुए हैं। तो मैं फिर कह रहा हूं कि इस तरह के लोगों से सावधान रहें, सचेत रहें, सक्रिय रहें और कभी भी हिंदू मुस्लिम के डिबेट पर न फंसे। अखिलेश यादव कोशिश करते हैं, लेकिन उन चैनलों पर आप जाइएगा तो आपको यही सब होगा और आपके हिस्से में कुछ नहीं आएगा। और इसलिए मैं कह रहा हूं कि सोशल मीडिया ही सच्चा मीडिया। चलती ट्रेन में तीन मुस्लिम समेत चार लोग की हत्या करने वाले चेतन सिंह को जब मुंबई की एक अदालत में पेश किया गया तो वहाँ मीडिया का प्रवेश बैन था। पुलिस ने आरोपों के विवरण में उसके नफरती स्पीच का भी जिक्र नहीं किया, यानी भाजपा ने उसे बचाने का खेल शुरू कर दिया है। संतोष गुप्ता ने ट्वीट किया है। और अपना लीडर उन्हें चुने जो आपके बच्चों को कलम और किताब उठाने के लिए प्रोत्साहित करे, उन्हें नहीं जो पाखंड और अंधविश्वास फैलाते हों। तो सोचिए सोशल मीडिया और मोहन जोदा मोहनजोदड़ो साइट्स, पुरातत्व विशेषज्ञ ने वस्तु की जांच करने के बाद इसकी पहचान बुद्ध पेंडेंट के रूप में की है। उन्होंने बताया कि दुर्लभ खोज लापता इतिहास को जोड़ने में काम आ सकती है। तो सोचिए मोहनजोदारो में भी बुद्ध की ये पेंडेंट मिल रहे हैं। राजेंद्र प्रसाद सिंह कहते हैं कि शाक्य मुनि कोई और बुद्ध है, कारण कि शाक्य मुनि बुद्ध तो छठी शताब्दी ईसा पूर्व थे। फाहियान ने बताया कि जिस क्षेत्र में आज सिंधु घाटी की सभ्यता है, कभी उस क्षेत्र में दिकम दीपंकर बुद्ध का सम्मान था। तो सोचिए, स्वामी प्रसाद मौर्य को टेलीविज़न चैनल पर बुलाया गया और चारों तरफ से घेराबंदी की गई। उनके रिक्वेस्ट के बाद भी S C S T O B C के न तो जनता और न ही पत्रकारों को बैठने दिया गया। मैं इसलिए कह रहा हूं कि इस देश का जो टीवी अखबार है, मीडिया है, जुडिशरी है, कॉलेज यूनिवर्सिटी है, सबको कंट्रोल किया जा रहा है। लेकिन एक सबसे अच्छी बात है कि इसके खिलाफ लड़ाई भी चल रही है डेमोक्रेटिक तरीके से। इसलिए आप भी अपनी आवाज़ उठाइए। आप नहीं बोलेंगे तो आपकी आने वाली नस्लें गूंगी और बहरी होंगी। लिखना, पढ़ना और बोलना शुरू कीजिए। शुक्रिया।
National Dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो National Dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। National Dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।